नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। दिल्ली के Chief Minister Arvind Kejriwal अब ED के मेहमान बन गए हैं। उनको रात भर ED दफ्तर में ही रखा गया, ग्राउंड फ्लोर पे नींद नहीं आई, छटपटाते रहे। अरे जिस शख्स को लत लग गई हो SheeshMahal की, उसे ED के दफ्तर में नींद कैसे आएगी? लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आखिर गिरफ्तारी किस आधार पर की गई? इस वक्त जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, उस वक्त ED दफ्तर में सवालों के बौछार किए जा रहे हैं और ये Arvind Kejriwal है जो गूंगा बहरा बन गया है, जवाब ही नहीं दे रहा और इसलिए वो कोऑपरेट नहीं कर रहा। ये सबसे बड़ा आधार होगा जब अब से कुछ देर बाद जब kejriwal को रॉज एवेन्यू कोर्ट ले जाया जाएगा, जज के सामने पेश किया जाएगा। इधर आम आदमी पार्टी बड़ी लंबी चौड़ी बातें कर रहे हैं कि देशव्यापी आंदोलन होगा, 10 बजे का टाइम दिया गया था, 10 तो बीत गए, कहीं कोई आंदोलन होता नजर नहीं आ रहा, कार्यकर्ता रोड पे नजर नहीं आ रहे, इक्का दुक्का हजार दो हजार लोग, वो भाड़े पे लाए गए लोग, वो धरना प्रदर्शन में जुटे हुए हैं। कहानी तो बहुत मजेदार आ रही है कि किस तरीके से Arvind Kejriwal की टीम में ही विस्फोट हो चुका है, कौन बनेगा अगला मुख्यमंत्री, इसके लिए आपस में ही टकराव शुरू है। लेकिन आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा वो 10 सवाल जो kejriwal से ED ने पूछे और kejriwal इसका जवाब नहीं दे सका या इसने चुप्पी साध ली। सवाल ऐसे हैं कि जवाब देगा तो फंसेगा, क्योंकि इन सवालों के जवाब ऑलरेडी ED के पास है और लीगल टीम ने जरूर kejriwal को समझा दिया होगा कि कुछ मत बोलना, गूंगा बन जाओ, बहरा बन जाओ, न तुम्हें कुछ सुनाई दे, न कोई तुम जवाब दो, लाख प्रोवोकेशन दिया जाए, लेकिन फिर भी तो ये सवाल क्या है, एक के बाद एक उसको ध्यान से सुनिए और क्यों ये सवाल पूछा जा रहा है इसको भी जानना और समझना जरूरी है। पहला सवाल, आबकारी नीति की योजना किसने तैयार की थी? यह योजना किसकी थी? ये जो न्यू एक्साइज पॉलिसी आपने लाया, किसका आइडिया था भाई? अचानक से क्या आसमान टूट पड़ा जो आपको ये नया कानून लाना पड़ा? ये सवाल ट्रिकी सवाल है, क्योंकि मनीष सिसोदिया supremecourt में कह चुका है कि मेरा आइडिया नहीं था, तो किसी का तो आइडिया होगा।
किसने इसकी शुरुआत की? जवाब देगा तो जाएगा, खुद को लेके बीते या फिर मनीष सिसोदिया का नाम लेना पड़ेगा। इसलिए इसने जवाब नहीं दिया। दूसरा सवाल पूछा गया, सरकारी कंपनियों से लेकर शराब वितरण का काम प्राइवेट कंपनियों को क्यों दिया गया? यही तो ट्रिक है, यही तो ट्रिक है। इस सवाल, इसके पीछे कई सारी कहानियां हैं। जब नई शराब नीति, नई आबकारी नीति बनाने की घोषणा की गई तो एक्सपर्ट पैनल बनाए गए, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस, साथ ही साथ लीगल ल्यूमिनरीज, कई अधिकारी, एक्साइज डिपार्टमेंट के पूर्व अधिकारी, इन लोगों की एक कमेटी बनी थी जिसने यह कहा था कि जो डिस्ट्रीब्यूशन का काम है, यह काम हमेशा सरकार अपने पास रखती है, सरकार को अपने पास ही रखना चाहिए, इससे फायदा होता है, सरकार की कमाई बढ़ती है। लेकिन इसने, इसकी सरकार ने इसे प्राइवेट हाथ में दिया। तो ये तो बताना पड़ेगा भाई क्यों किया, किसने किया, किसके आदेश पे हुआ। और ये आदेश इसलिए भी सवालों के घेरे में है क्योंकि जो एक्सपर्ट कमेटी ने जो सुझाव दिए थे उसके ठीक ये अलग है, ठीक इसके उलट है। तीसरा सवाल, आपकी मौजूदगी में शराब कमीशन को पांच प्रतिशत से बढ़ाकर बारह प्रतिशत किया गया था या नहीं? अब ये बात हो रही है एक मीटिंग की, जिसके बारे में कई सारे गवाह ने बताया कि ये जो फैसला हुआ, एक तो प्राइवेट कंपनियों को आपने डिस्ट्रीब्यूशन दे दिया, जो कहते हैं एल वन लाइसेंसेस, तो एल वन लाइसेंस के लिए पांच परसेंट से बढ़ाकर बारह परसेंट का जो फैसला लिया गया, ये भाई साहब मौजूद थे, ये गवाह बता रहे हैं। तो इसका भी जवाब केजरीवाल ने ही नहीं दिया। तो ED के अधिकारी बोल रहे भाई मैं सवाल पूछ रहा हूं, कोई जवाब नहीं देंगे तो हमको तो गिरफ्तार करना पड़ेगा, आपको आगे तक घसीट के लेके जाना पड़ेगा। लेकिन ये तो चालू चतुर है, जवाब नहीं दे रहा। भगत सिंह बनने का शौक था, ये शराब के घोटाले में ये फंस गया। अगला सवाल पूछा गया, क्या आबकारी नीति का फाइनल ड्राफ्ट आपने आबकारी सचिव को दी थी? लीजिए, ये कहानी है सी अरविंद की, एक्साइज सेक्रेटरी जो सीधे मनीष सिसोदिया के डिपार्टमेंट में काम करता था, वो भी एक आरोपी है। उसने ED के सामने बताया कि मुझे कॉल किया गया एक दिन, मनीष सिसोदिया ने कहा कि भाई बॉस के घर चलना है, तो यही शीश महल में, यही उनके आवास पे उनको बुलाया गया और जहां Arvind Kejriwal ने वो जो नई आबकारी नीति है उसका फाइनल ड्राफ्ट सचिव को दिया और कहा यही कानून, इस पे ही कानून बनाओ।
अब चुप्पी साधे हुए हैं, जवाब नहीं दे रहे। क्या इसका जवाब देंगे ये? क्योंकि ये तो पूरे, देखिए बात क्या है कि आम आदमी पार्टी हो या आम आदमी पार्टी की सरकार हो, चाहे दिल्ली हो या पंजाब हो, बिना केजरीवाल की सहमति के पत्ता तक नहीं हिलता है। तो इन सवालों का तो सीधा सीधा रिश्ता केजरीवाल से ही बनता है। अगला सवाल पूछा गया, दिल्ली में ऑपरेट करने वाले शराब व्यापारियों से आपकी कब कब और कहां मुलाकात हुई? बताओ भाई कट्टर ईमानदार, हाँ, कहां कहां मुलाकात हुई, कब कब मुलाकात हुई? संजय सिंह के घर पे भी मुलाकात हुई थी, जहां दो करोड़ लेन देन की बातचीत चली थी। ये सारे सवाल है, क्योंकि बहुत सारे शराब व्यापारी सरकारी गवाह बन गए, उन्होंने पूरी डिटेल दी है। मनीष सिसोदिया के साथ मुलाकात, Arvind Kejriwal के साथ मुलाकात और तस्वीरें भी है। ये तो मुकर भी नहीं सकता। सेल्फी ले रहे थे भाई साहब कि भाई हमें कौन पकड़ेगा, हम तो दिल्ली के मालिक हैं। लेकिन वही तस्वीरें आज केजरीवाल के गले की फांस बन गई है। अगला सवाल पूछा गया, किन अधिकारियों ने शराब का कमीशन पांच प्रतिशत से बढ़ाकर बारह प्रतिशत करने का विरोध किया, क्या उन्हें हटाया गया? भाई सरकार अलग ढंग से काम करते, सरकारी अधिकारी, तुम तो कमीशन खा रहे हो, अधिकारी तो दो, तो कई सारे अधिकारी थे एक्साइज डिपार्टमेंट, उन्होंने कहा कि भाई ये नहीं कर सकते, उनको ही हटा दिया गया। किसके आदेश पे हटाया गया? आपने हटाया या मनीष सिसोदिया ने हटाया? मनीष सिसोदिया से पूछा गया तो बोले सरकार का फैसला है। सरकार कौन है? तो केजरीवाल है। तो आखिर तो बता दो कि भाई मनीष सिसोदिया ने हटाया या फिर हमने हटाया। उसका नाम लोगे वो फंसेगा, नहीं नाम लोगे तुम फंसोगे। घोटाला तो इन लोगों ने करके अपने सिर पे ऐसी मुसीबत मोल ली है कि ये बच नहीं सकते। अगला सवाल पूछा गया, जब से शराब नीति को लागू किया गया तब से आपने कितने फोन बदले? पुराने फोन का क्या हुआ? अब समझिए, मनीष सिसोदिया ने भी यही काम किया था। पंद्रह महीने में नौ फोन बदल दिए और कई सारे पैंतालीस सिम, नौ फोन पैंतालीस सिम। पूछा गया कि भाई ये आईफोन क्यों बदल रहे थे? जैसे शर्ट आदमी बदलता है वैसे तुम आईफोन बदल रहे थे, वो भी डेढ़ डेढ़ लाख रुपए का आईफोन लेटेस्ट मॉडल।
तो उसने कहा कि देखिए ये मॉडल बदलते रहते हैं। तो भाई ED के अधिकारियों ने मनीष सिसोदिया से पूछा कि भाई ये बताओ कि पंद्रह महीने में नौ नौ मॉडल लॉन्च कर दिया आईफोन ने, क्या किया उस फोन का? डिस्ट्रॉय किया गया। जैसे ही मालूम चला कि सीबीआई इस पूरे केस का इन्वेस्टिगेशन करने जा रही है, पूरी तरीके से इसको डिस्ट्रॉय किया गया। तो केजरीवाल से भी पूछा जा रहा है, आपके पास भी फोन थे, कितने फोन थे? जवाब नहीं में मिला, कोई जवाब नहीं दे रहे, वो कोऑपरेट कर ही नहीं रहे हैं। अगला सवाल पूछा गया, शराब कारोबारी समीर महेंद्रू से विजय नायर को माय बॉय बताकर पैसे देने का भरोसा करने के लिए फेस टाइम पर कहा या नहीं? ये विजय नायर इनका कम्युनिकेशन इंचार्ज तिहाड़ जेल में सड़ रहा है। आज शाम में मुलाकात होगी दोनों की। समीर महेंद्रू से पैसे की उगाही करने गया था वो, उगाही मास्टर केजरीवाल का, तो उसने पहचाना नहीं भाई कौन विजय नायर, तो उसने मनीष केजरीवाल से सीधे फोन करवाया था फेस टाइम पे, वीडियो कॉलिंग, वीडियो कॉलिंग। और केजरीवाल ने कहा था हमारा ही बच्चा है, दे दो। अब केजरीवाल से सवाल पूछा गया तो चुप हो गए, जैसे कि सवाल सुना ही नहीं। ये है भगत सिंह, ये है कट्टर ईमानदार, ये आए थे भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए, छाती पीटे डेमोक्रेसी की मौत। अरे डेमोक्रेसी की मौत तो तब होती है कि जो नेता जनता का भरोसा तोड़ता है। असली डेमोक्रेसी की मौत तब होती है जब आप लोगों को गुमराह करके वोट लेते हैं और सरकार में आने के बाद आप ठीक वही उल्टा काम करते हैं। तुमने कहा था कि भ्रष्टाचार को मिटाएंगे और ये तुम्हारे कुकर्म हैं जो साफ साफ चीख चीख के कह रहे हैं कि घोटाला हुआ और तुम लोगों ने करोड़ों रुपए कमाए। एक और सवाल पूछा गया, शराब के कमीशन को रिटेलर के लिए एक सौ पचासी प्रतिशत कर दिया गया, इसकी जानकारी आपको थी या नहीं? बताइए। रिटेलर को एक बोतल के ऊपर एक सौ पचासी परसेंट मुनाफा दे दिया, क्योंकि भाई छह परसेंट कहां से ला करके देगा एक्स्ट्रा? तुम भी कमाओ हम भी कमाते हैं, यही तो डील थी साउथ लॉबी के साथ। तो ये सब, ये दसों सवाल जिसका जवाब ED ढूंढ रही है। सवाल की फेहरिस्त और भी लंबी है। यह सेट वन है, अब इस सेट टू, सेट थ्री, सेट फोर है जो अलग-अलग स्टेज पे केजरीवाल से पूछा जाएगा और जवाब नहीं देने पर ठीक वही हालत होगी जो इसके पुराने मित्र मनीष सिसोदिया, संजय सिंह, विजय नायर, सत्येंद्र जैन, इन तमाम लोगों की हो रही है कि साल भर से ये सब लोग सलाखों के पीछे तिहाड़ का आनंद ले रहे हैं, तो इनको भी तिहाड़ में लंबा आनंद लेने का मौका मिलेगा सही सही जवाब अगर ये नहीं देते हैं तो। केजरीवाल के साथ आज दिन भर क्या होने वाला है इस पे हमारी नजर बनी हुई है। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।